हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास के सामाजिक विज्ञान आकलन कार्य पत्रक संख्या नौ, जो कि सत्रह सितंबर के लिए नवंबर के लिए है, उसको पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि यह हफ्ता आपकी छुट्टियां हैं, छुट्टियों में आपकी वर्कशीट्स आ रही हैं, आपके टर्म वन के एग्जाम्स होने वाले हैं, उनमें कुछ वह एक नंबर के क्वेश्चंस भी आएंगे। तो आपकी इंग्लिश, हिंदी, मैथ सब सब्जेक्ट की ASSESSMENT WORKSHEET आ रही हैं जो एम सी क्यू टाइप हैं, तो उनकी प्रैक्टिस ज़रूर करते रहिए। तो ये समझ लीजिए आपका एक तरह से प्रैक्टिस है। ऐस-, ऐसे ही क्वेश्चन या इसी में से क्वेश्चंस आप आ सकते हैं। इन क्वेश्चंस को बड़े ध्यान से पढ़िए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें। आपका ये चैप्टर है पालमपुर गांव की कहानी जो है, उसी से आधारित दस प्रश्न हैं। हर प्रश्न के सामने चार विकल्प हैं, जो विकल्प सही होगा उसके सामने गोले को आपको काला करना है। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना ना भूलें। चलिए, पहला प्रश्न है, उत्पादन की पहली आवश्यकता है। देखिए, उत्पादन की सभी आवश्यकताएं होती है, उसमें पहली आवश्यकता होती है भूमि। तो इसे आप काला करें, चूंकि यहाँ पे लाल है तो हम कहिए तो काला करके और इसको काला करते हैं। जी जी, हमने इसे क्या कर दिया, काला कर दिया। अब अगला है, भूमि नापने की मानक इकाई होती है हेक्टेयर। क्या है? हेक्टेयर। इसे काला कर दिया। इस प्रश्न को देख लें। छठा, पालमपुर गांव में बरसात के मौसम में लोग कौन सी फसल उगाते हैं? तो देखिए, गेहूं और चावल बरसात में होता नहीं है, ज्वार और बाजरा भी नहीं, तो ज्वार और बाजरा हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, एक साल में किसी भूमि पर एक से अधिक फ-, ज़्यादा फसल उगाने को बोलते हैं बहुविध फसल प्रणाली, यानी का उत्तर आपका सही होगा। तो हमने चार प्रश्न कर लिए, पहला, दूसरा, छठा और सातवां। अब आगे के प्रश्नों पर आते हैं। देखिए, औजार, मशीन, भवन किसके उदाहरण हैं? औजार, मशीन, भवन जो हैं ये सभी स्थायी पूंजी के उदाहरण हैं। किसके हैं? स्थायी पूंजी के उदाहरण हैं। तो आप यहाँ इसको काला करेंगे। चौथा प्रश्न है, पालमपुर की मुख्य क्रिया क्या है? खेती, यानी कृषि वहाँ की मुख्य क्रिया है। पांचवा, इनमें से कौन एक स्थायी पूंजी है? स्थायी पूंजी में मुद्रा नहीं है, कच्चा माल नहीं है, यंत्र एक स्थायी पूंजी है। तो गा आपका सही उत्तर है। तो गा के सामने वाले गोले को आप काला करेंगे। आठवें प्रश्न पर आते हैं। भारत में हरित क्रांति का उदय हुआ था उन्नीस सौ साठ के दशक में।
पालमपुर से निकटतम कस्बे का नाम है शाहपुर। ए यानी का आपका सही उत्तर है। और दसवां है एच why we बीज किसे बोलते हैं? इसे बोलते हैं high yielding variety. High yielding variety यानी बी यानी ख जो है आपका सही उत्तर है। तो ये देखें जो खा वाला है इसे आप करेंगे सही और इसके सामने वाले गोले को काला करेंगे। तो प्यारे बच्चों, देखा आपने कैसे बहुत आसानी से हमने ये दस जो क्वेश्चंस थे आपकी नाइन्थ क्लास की assessment worksheet नंबर नाइन की उसको कंप्लीट किया। इसे ज़रूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.